हलो, एंड वेलकूम, आज हम स्चार्ट कर रहे हैं, प्रिंसिपल आफ मैथमेटिकल इंड़क्शन. क्या है यह प्रिंसिपल आफ मैथमेटिकल इंड़क्शन? ये कुछ स्टेटमेंट्स को प्रूव करने का एक डिफ्रेंट वे हैं, अलग तरीका है, जिसमें हम एक अलग तरह से किसी स्टेटमेंट को प्रोब करके दिखाया करते हैं सबसे पहली चीज हमारे पास कोई स्टेटमेंट गिवन होगा हमें उस स्टेटमेंट को हमने PN सपोस करना है PN is the given statement PN हमारे पास एक स्टेटमेंट गिवन होगा जी आपने उसको नाम दे देना है जरूरी नहीं है कि आप PN दो आप SN दे दीजी आप TN दे दीजी जो आपका मन करें के वले एक नाम देना है जी आपने it is upon you फिर क्या करना है फिर उसका इनिशेल कंडिशन पूट करना है PUT N इक्वल टो 1 N का वेल्यू 1 पूट केजिये किस में पूट केजिये इस स्टेटमेंट में पूट केजिये स्टेटमेंट का left hand side, right hand side भी होगा या कुछ और condition आपको given हो सकती है उस condition में n equal to 1 put करके check कीजिए कि क्या वो n equal to 1 के लिए satisfy हो रही है अगर वो n equal to 1 के लिए satisfy हो रही है तो आप लिख दीजिए कि P1 is true P1 is true तो सबसे पहला काम आपने इस P1 is true को check करना है जिसे हम कहते है initial checking वो initial checking आपकी हो गई तो आपने principle of mathematical induction में आगे बढ़ना है और अगर वो नहीं हुई तो आपने कह देना है कि principle of mathematical induction cannot be applied mathematical induction यहाँ apply नहीं हो सकता छोड़ दीजी वहीं question finish हो गया लेकिन अगर P1 आपके पास true आजाता है तो फिर क्या करते हैं आप फिर मान करके चलते हैं P K उस N की जगा क्या करती है उस पूरी statement में K पूट करती थी हम यह मान के चलते हैं कि PK is true PK को true suppose कर लेते हैं इसको हमने मान लेना है कि this is true फिर के करने हैं now we use PK true to prove that PK plus 1 is also true आपने इस PK को जिसको आपने true suppose किया है माना है उसको लेते हुए आप PK plus 1 को true prove करके दिखा दीजिए बस यही तो करना होता और फिर finally आप लिख दीजिए PK plus 1 is true then वो जो पिएन स्टेटमेंट आपके पास है that is also true उसको भी true बोल दीजिए कि वो भी true होगा जी बस यह छोटा सा तरीका है केवल थोड़ा सा ध्यान यह रखना है कि कुछ calculations इसमें होती है और उस calculation में आपने थोड़ा दियान रखना है common निकालना है problem में और common निकाल करके problem solve करेंगे easily होगा otherwise expand जादा हो जाएगा तो आपके control से बाहर निकल जाएगा तो इसलिए please आप इसको common का use करके केजिए और जादा कोई formula नहीं कुछ नहीं बताना है के बल process को सिखिए आप practice केजिए easily हो जाएगे problems now come to the first one this is the first problem use principle of mathematical induction PMI लिख सकते हैं आप इसको principle of mathematical induction to prove क्या prove करना है आपने one plus three plus five up to two N minus one is equal to three plus N square यह हमारे पास statement है और principle of mathematical induction को use करके आप से बोला गया इसे प्रोब करके बताई आजए देखते हैं चेक करते हैं क्या बताया था जी हमने आपको मैंने आपको बताया था कि आप जो भी कुछ आपको given है उसे PNX statement बना लिजी जी हूचे जी क्या जी which is 1, 3, 5 up to 2N-1 2N-1 3 plus N squared फिर किया बोला था जे फिर बोला था put N equal to 1 अब N equal to 1 का मतलब पी वन चेक करना चाह रहे हैं अब जब आप पी वन निकालना चाह रहे हैं तो उसमें आप लेफ्ट एंड साइड की तो फर्स्ट वाली टरम कोई के वल ले लो जे लो जी वन है ये तो लेफ्ट एंड साइड की टरम हो गई जे अब राइट एंड साइड में भी एन के प्ले equal to one put करने पर left hand side का result तो यह आता है right hand side यह आता है, equal तो नहीं आई ज़िए, तो आपने बोला left hand side is not equal to right hand side, so P1 is not true, P1 is not true, अब P1 ही true नहीं है तो initial checking ही fail हो गई ज़िए, तो आप आगे नहीं बढ़ेंगे ज़िए, यहीं पर छोड़ दीजिए और बोल दीजिए कि principle of mathematical induction can not be applied, principle of mathematical induction can not applied, right इसे apply नहीं कर सकते ज़िए, is it fine यह question तो यहीं परी finish ज़िए, और आगे देखेंगे, इसको तो लिखा ही रहने देते हैं, क्योंकि बार बार यहीं use करना है, question number 2 पर आते हैं जी, use the principle of mathematical induction to prove that 1 plus 3 plus 3 square, so on up to 3 to the power n minus 1, 3 to the power n minus 1 upon 2, 2, ऐसा आपने prove करके बताना है जी, आईए जी, इसे भी करते हैं, prove पर आते हैं, start मैंने बोला था, आप pn suppose करके चलिए, 1, 3, 3 square, up to 3 to the power n minus 1, 3 to the power n minus 1 upon 2, यह है जी हमारे पास वो statement, अब इसका checking हमने, initial checking में हमने बोला, put n equal to 1, तो p1 आएगा, मैंने बोला left hand side की तो first term ले लिए जी, तो left hand side तो आपके पास 1 आगया जी, right hand side को जाएं, उसमें भी n के place पर 1 put करें, तो 2 upon 2, 1 आगया जी, ठीक है, अब की बार तो left hand side और right hand side equal आगया जी, left hand side is equal to right hand side, it means p1 is true जी, पिछले question में p1 ही हमारा true नहीं आया था, हमने उसको वहीं छोड़ दिया था जी, यहाँ पर initial checking पास हो गई जी, आगे बढ़ते हैं जी, क्या करेंगे, let's, pk, pk को true suppose कर लीजिये, इस statement में n के जगा k put कीजिये, 3 to the power k minus 1 equals to 3 to the power k minus 1 upon 2, this, let this pk, this is pk, is true for all k, इसको हमने all k के लिए true suppose कर लिया जी, अब आप क्या करते हैं, इस pk का use करके, pk plus 1 को true prove करना चाहते हैं, now, now we want to prove that whenever pk is true, then, pk plus 1 is also true, तो pk plus 1 को भी true prove करना लेकिन उसके prove करने में इसका use करना है, देखते हैं कैसे, देखेंजी सबसे पहले हम pk plus 1 को लिखते हैं, pk plus 1, 1, 3, 3 square, 3 to the power k, जगा k plus 1 करेंगे तो 3 to the power k हो जाएगा, this is 3 to the power k plus 1 minus 1 upon 2, this is our pk plus 1, इस pk plus 1 का ये result इसके equal prove करना है, लेकिन उस use कर, उस prove करने में इस pk को हमको use करना है, आईए जी, consider करते हैं, left hand side of pk plus 1, left hand side of pk plus 1 क्या है जी, हमारे पास 1, 3, 3 square, और up to 3 to the power k, correct, अब आपने देखा 1 से start हो करके 3 to the power k तक चले गए, अगर मैं इससे एक पहली term लिखो, dot dot डाला हुआ जी आपने, इसका मतलब बीच में काफी सारी term आपने छोड़ देजी, तो अगर इससे एक, इस last वाली term को तो मैंने 3 to the power k लिखा, इससे एक पहले वाली term, 3 to the power k minus 1, वास्तों में ये जो term आपको लिखनी है, ये वास्तों में उस pk की last term होती है, और उससे क्या फाइदा होता है, उससे फाइदा ये होता है कि यहाँ वाला ये result, pk बन जाता है, और pk के according, हमने यहाँ तक के इस result को, ये को, इतना बोला है, कितना, 3 to the power k minus 1 upon 2, इस result को तो इतना लिख दिया, plus 3 to the power k और आपको गिवन है, divided by कितना, 2, 3 to the power k minus 1, plus 2 times, 3 to the power k, तो 2 times 3 to the power k ये है, 1 times 3 to the power k ये है, तो क्या हो गया जी आपके पास, 3 times 3 to the power k, minus 1 upon 2, जिसे आप 3 to the power k plus 1 minus 1 upon 2 सकते हैं, क्या हो गया जी आपके पास, left hand side लेके चले थे pk plus 1 का, right hand side आपने प्रोव करके दिखा दिया जी, which is right hand side of pk plus 1, we got the right hand side of pk plus 1, ये ही तो करना था हमने, हमने प्रोव करके दिखा दिया, आपने प्रोव करके दिखा दिखा हैं, Hence this 1 3 3 square up to 3 to the power n minus 1 3 to the power n minus 1 upon 2 और ये आपने क्या कर दिया जे प्रूव कर दिया जे तो PK plus 1 को प्रूव करने के बाद आप finally ये statement लिख दिया कि that we have proved that result यही target था जी हमारा ऐसे करना होता है जी इस टाइक की problem को principle of mathematical induction बोलते हैं जी हम इसको जी और करते हैं एक question एक और question है 1 2 into 5 1 upon 2 into 5 dot नहीं है इंटू नहीं है point नहीं है 2.5 नहीं मत मानना जी आपसे this is 2 into 5 5 into 8 8 into 11 1 upon 3N minus 1 3N plus 2 is equals to N divided by 6N plus 4 ठीक है देखिए जी इसमें पर आईए जी इसके proof पर आपको जो भी कुछ given है उसको मैंने नाम देने को बोला था कि आप उसको PN नाम दीजिए 2 into 5 5 into 8 8 into 11 यह हमारा statement हो गया जी PN मान लिया इसे हमने फिर क्या बोला था put करना था N equal to 1 N equal to 1 में मैंने बोला था कि आपको इसकी तो first term ले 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 नी है जी left hand side की 1 upon 10 आगया जी और right hand side में N की value input कर लेना है this is our left hand side और right hand side में N के place पर 1 ऐसा करता हूँ right hand side में N के place पर 1 6 into 1 plus 4 which is 1 upon 10 again left hand side equal to right hand side तो आपने लिखा P1 is 3 अब P1 3 आ जाता है तो फिर क्या बोला था मैंने PK सपोस कर लेते हैं let PK अब PK क्या बनेगा जी इस statement में अनकी जगा के पूट कर दीजिए this is a statement ये let कि हमने इसको कि that this is true इसको आपने true सपोस कर लिया जी for all k फिर क्या करते हैं जी आप प्रूब करना चाहते हैं कि PK plus 1 true बनेगा जी इसमें थोड़ी सी समयदारी दिखानी है ज़्यादा जल्दी नहीं दिखानी है mistake नहीं करनी है PK plus 1 लिखने में mistake करते हैं देखिए आप कैसे लिखेंगे इसमें K के place पर K plus 1 करेंगे तुस्ट्वन क्या करता है 3 के minus 1 1 और add कर देता 3 के लिख देता है नहीं जी आपने K के place पर K plus 1 लिखना है तो जब आप K के place पर K plus 1 लिखेंगे तो मैं लिख के दिखाता हूँ आपको हमारे पस 3 के minus 1 था जी लीजिए जी 3 के के place पर K plus 1 और ये minus 1 ऐसे का ऐसे 3 के plus 3 minus 2 कितना minus 1 कितना आगया जी 3 के plus 2 आगया जी तो आपके पास यहाँ आजाएगा 3 के plus 2 और ये क्या आजाएगा 3 के plus 5 यहाँ भी के के place पर K plus 1 ये क्या आजाएगा 6 के plus 10 जल्दी नहीं करना है ऐसे लिख करके देख लेना अगर किसी तरह का doubt हो तो चेक कर लीजिए जी यह mistake हो जाती है तो आपके पास के के place पर K plus 1 यानि इस उपर वाली लाइन में K के place पर K plus 1 करने के बाद हमारे पास P K plus 1 बनके अब हमने क्या बताया था जी हम इस P K plus 1 की left hand side को लेते हैं इस उपर वाली statement P K का use करते हैं और इसको true prove करके right hand side P K plus 1 की निकालके दिखा देते हैं तो लीजिए जी हम left hand side ले रहे हैं of P K plus 1 जो कि हमारे पास है 2 5 5 8 8 11 up to 3 K plus 2 and 3 K plus 5 फिर मैंने क्या कहा था जी फिर मैंने बोला था इससे एक पहली term को consider करते हैं और इससे एक पहली term P K की last वाली term होती है जी या तो करके देख लो नहीं तो directly पूट कर दोगे तो कोई mistake नहीं होगा जी या आएगा 2 into 5 5 into 8 8 into 11 plus अब इससे एक पहली term लिखो पहले ये 3 K plus 2 and 1 upon plus 1 upon 3 K plus 2 and 3 K plus 5 is it fine अब यहां तक का जो result आपके पास है ये P K के इक को लों किया जी और P K क्या कहता है कि इस result की जगा K over 6 K plus 4 put कर दीजिए यहां तक का result this one यह 2 suppose किया था K divided by 6 K plus 4 और प्लस यह वाली term बहुर रहे गए अल्राइट अब यहां पर गड़बड होने के चांस है यहां पर common देखिए जी पहले कि common कहीं से निकलता है क्या आप देख रहे हैं common निकलता यहां से यह तो K है अगर मैं इसमें से 2 common ले लूँ तो 3 K plus 2 और 3 K plus 2 वहां भी दिखता है जी आपको तो 1 अपन 3 K plus 2 common ले लिजे जी क्या रहे गया जी K divided by 2 है और 1 अपन 3 K plus 5 अब से इंपलिफाई दर लो LCM ले लो 1 अपन 3 K plus 2 LCM लिया 2 3 K plus 5 इधर आजाएगा 3 K square plus 5 K plus 2 और उसके factors कर लीजे factors आपके पास आजाएगे 1 upon 3 K plus 2 इसके factor हो गए 3 K plus 2 and K plus 1 divided by 2 से multiply कर लीजे तो 6 K plus 10 आजाएगा ये cancel हो गया K plus 1 divided by 6 K plus 10 only calculation calculation से डरना नहीं है घबराना नहीं है लेकिन जादा expand नहीं कर लेना है जादा खोल लोगे गडबर नहीं आएगा जी result क्या आगया जी हमरे पास P K plus 1 का right hand side yes which is the right hand side of P K plus 1 is it fine all right एक problem आपके discuss कर लें one more question आपसे बुला गया use principle of mathematical induction to prove that N N plus 1 N plus 5 is a multiple of 3 इसे multiple of 3 आपने प्रोव करके देना है आईए जी बिलकूल उसी तरह से कुछ भी नया नहीं है P N statement suppose कीजिए जो कि किसके इक्वल N N plus 1 N plus 5 is a multiple of 3 तो सबसे पहले क्या निकालेंगे P 1 निकालेंगे 1 का मदलब है इसमें N के प्लेस पर 1 पूट कर देजिए तो 1 1 plus 1 1 plus 5 तो 2 इंटो 6 कितना आया 12 क्या ये multiple of 3 है 12 is multiple of 3 so P 1 is true तो P 1 आपके पास 2 आगया जी फिर क्या करते है लेट करते है P K P K में क्या करोगे जी K K plus 1 K plus 5 is multiple of 3 तो आपने इसको multiple of 3 माल लिए suppose कर लिए कि this is true ऐसा करते हैं कि K K plus 1 K plus 5 को multiple of 3 यानि 3L के बरावर माल लेता हूँ क्योंकि last में जाकर के थोड़ा सा prove करने में आसानी रहेगी सारी चीज़े नहीं लिखनी पड़ेंगे जी आपको अब आईए जी P K plus 1 को आप लिखते वो कैसे होगा जी K plus 1 K plus 1 बदल जाएगा K plus 2 में K plus 5 बदल जाएगा K plus 6 में तो आपने P K plus 1 को भी इसे multiple of 3 prove करके दिखाना है तो हमारे ये statement prove हो जाएगा आईए जी start with K plus 1 K plus 2 K plus 6 अब इससे किसी तरह से आप ये चीज़ बनाने की कोशिच कीज़े अब आप देख रहे हैं ऐसा करता हूँ यहाँ से के ले लेता हूँ K plus 1 मेरे पास already है ये वाला और एक ले लेता हूँ K plus 6 ठीक बात है जी तो मैंने K लिया यहाँ से और बाकी दोनों पार्ट ले लिये फिर हम क्या लेते हैं इसका 2 ले लेते हैं और K plus 1 और K plus 6 ले लेते हैं अब यहाँ देखिए जी ये चीज लगभग ये बन गया जी क्या कमी रह गए K K plus 1 अगर मैं इस K plus 6 को K plus 5 plus 1 कर दूँ तो थोड़ा और आगे बढ़ गए हूँ twice off अब देखिए जिसको खोलिए K plus 5 का इन दोनों से मल्टिप्लाई करो तो K K plus 1 K plus 5 और फिर 1 के साथ भी इसका मल्टिप्लाई करो तो K K plus 1 plus twice ये वाला इसे कैसे उतार दीजिए अब ये वाली चीज को क्या बोला हुआ था आपने इसको तो आपने 3L बोला हुआ था अच्छा जी ये तो 3 का मल्टिपल दिया ही हुआ था जी अब देखने वाला 3 का मल्टिपल बनता है कि नहीं बनता है उसमें से कुछ कॉमन दिखता है हमें हमें दिखता है K plus 1 K plus 1 हमें वहां से कॉमन दिखाई दे रहा था क्या रह गया जी? K रह गया और उधर रह गया 2K plus 12 राइट? 3L plus K plus 1 और यहां गया आपके पास 3K plus 12 क्या इसमें से अब 3 कॉमन निकल जाएगा? येस सब में से 3 कॉमन निकाल दीजिया जी यहां रह गया जी L एक रह गया जी K plus 1 इसमें से 3 कॉमन निकालोगे तो K plus 4 लोजी, totally P K plus 1 3 का मुल्टिपल प्रूप कर दिया जी है? विच इस मुल्टिपल अफ 3 इसका मदलब P K plus 1 is मुल्टिपल अफ 3 जो P K plus 1 is मुल्टिपल अफ 3 यानि बोलिए P K plus 1 is true P K plus 1 is true और finally क्या लिखना होता है? N, N plus 1, N plus 5 is a multiple of 3 ऐसा हमने प्रूप कर दिया जी ठीक है? बस जी principle of mathematical induction में इतना ही किसी टाइब की problems आप लोग practice कीजिए और भी किसी टाइब की problems होंगी तो उन्हें भी इसी तरह से हम लोगों को करना है start with N equal to 1 K के लिए true prove suppose करके चलिए और फिर K plus 1 के लिए उसे true prove आप करके दिखा दिया जी जी आज के लिए इतना ही Thank you Thank you very much